नमस्कार दोस्ते में केशव खेला और आप देख रहे हैं टेक दिस वीक जहां मैं आपको हर अफते देश और दुनिया की टेकनोलोजी नियूस से रूबर उगराता हूँ तो चलिए देखते हैं इस अफते क्या हुआ खास टेकनोलोजी की दुनिया में अब सबसे पहले आपको पुता दूँ कि Samsung के flagship series का Galaxy Note 9 आखिरकार 22 अगस्त को इंडिया में लॉच्छ होने के लिए तयार है जी हां इस फोन में आपको मिलता है 6.4 इंच का Quad HD Plus Resolutional Display जिस पर Super AMOLED टेकनोलोजी का इस्तमाल किया गया है और इंडिया में ये फोन आपको Exynos 9810 chipset के साथ मिलेगा इसके दो वेरेंट्स लाँच किया जाएंगे यानि 6GB RAM के साथ 118GB की storage और 8GB RAM के साथ 512GB की internal storage साथ-साथ इसमें आपको 12MP का dual-ray sensor मिल जाता है जो की variable aperture के साथ आता है और इसमें आपको 2X optical zoom भी मिलता है वहें front में आपको 8MP का camera मिलेगा with F1.7 aperture साथ-साथ इस बार जो उसका highlight है वो है इसका S Pen जो की Bluetooth technology के साथ आता है इसके रावा इसमें आपको 4000 image की battery मिल जाती है मही में OPPO ने अपने सब brand Realme की शुरुआत की थी जिसके अंदर company है Realme 1 नाम का smartphone पेश किया था वहीं अब खबर आई की company बहुत जल्द Realme 2 नाम का भी smartphone लेकर आ सकती है और आप इस photo में देख सकते हैं कि इस बार आपको इस phone में dual layer camera के साथ-साथ fingerprint sensor और notch display भी देखने को मिल सकता है साथ-साथ हाना कि इस phone के specification के बारे में भी कुछ जानकारी नहीं आई लेकिन माना जा रहा है कि इसमें भी आपको MediaTek का Helio P60 chipset देखने को मिल सकता है और इसे कीमत 15,000 के अंदर ही हो सकती है motoron ने चाइना में अपनी एक नई series का शुरुवायत किया है company PCs के अंदर P30 को ले के आई है इस phone के specifications की बात करें तो इसमें आपको मेरेगा 6.2 इंच का Full HD Plus Resolution और डिस्प्ले जो की notch के साथ आता है साथ साथ इसमें दिया है Snapdragon 636 chipset और इसके दो वेजेंट्स पेस्ट किये गए है यानि 6 GB RAM के साथ 64 GB की storage और 6 GB RAM के साथ 118 GB की internal storage इसके लावाइस में आपको 16 5 MP का dual race sensor और 12 MP का friend camera के साथ 3000 image की battery मिल जाती है वहीं अगर हम इसकी Chinese pricing को इंडिन रुपीज में translate करके बताएं तो इसकी शुरुवाती की में बनती है लगभग 21,000 रुपे Xiaomi के Poco phone brand को लेके पिछले काफी लंबे समय से चर्चा हो रही है आखरकार अप company ने confirm कर दिया है कि company Poco F1 नाम का एक smartphone इंडिया में बाइसर गस्त को लेकर आने के लिए तयार है माना जा रहा है कि इस phone में आपको 5.99 इंच का Full HD Plus Resolution विला Notch Display, Snapdragon 845 chipset 6 GB RAM सा 14 GB की internal storage 12 प्लस 5 MP का dual ray sensor 20 MP का front camera और 4000 image की battery देखने को मिल सकती है OPPO के जिस नई V-Shape डिस्प्ले वले smartphone की चर्चा पिछले काफी लंबे समय से होती आ रही है आखिर कार confirm हो गया कि company इस smartphone को 21 अगस्त को भारत में launch करने वाली है हाला कि company ने अभी भी इसके नाम पर से परदा नहीं उठाया है पर पूरी उमीद है कि company AC phone को लेकर आएगी इस phone के specifications की बात करें तो मानने जा रहा है कि इसमें आपको 6.3 इंच का Full HD Plus Resolution Solar Display जो की V-Notch की साथ आता है साथी साथ MediaTek का Helio P60 chipset दो राम वेरेंट्स हो सकते हैं इसके 4GB और 6GB वेरेंट्स जिसमें आपको 16 प्लिस दो मेगापिक्सल का डूल रे सेंसर, 25 मेगापिक्सल का फ्रेंट का क्यामरा और 3500 इमेच की बैटरी देखने को मिल सकती है साथ साथ company ने बताया है कि ये phone वुक चार्जिंग सपोर्ट करेगा यानि पांच मिन्ट की चार्जिंग के बाद आप इसको दो घंटे के टॉक टाइम के लिए यूज कर पाएंगे वीवो ने माई के महीने कम बजट में Y83 को लांच किया था जो की नौच दिस्प्ले के साथ आता है वहीं अब 91 मोबाइल को एक्स्क्लूजव ख़बर में लिए कि कमपनी इसका अपग्रेड़ेड वर्जिन यानि वीवो Y83 प्रो भारतिय बाजार में लांच करने के लिए तयार है जी हां माना जा रहा है कि इसमें 6.2 इंच का फुल व्यू डिस्प्ले 4GB RAM सा 24GB की इंटरनल स्टोरेज 13 प्लस 2 मेंकपिक्सल का रियर सेंसर 8 मेंकपिक्सल का फ्रंट क्यामरा और 3260 इमेज की बैटरी देखने को मिल सकती है साथ साथ मान जा रहा है कि शायद ये फोन लगबग 16,000 पे क्या सपास आपको मिल सकता है जब OPPO एक नई इनोवेशन के साथ आ रहा है तो ऐसे में Vivo कैसे पीछे रह सकता है जी हाँ, खबर आए कि Vivo भी बहुत जल्द OPPO की तरह ही एक V-shaped notch डिस्प्लेवला स्मार्ट फोन V11 लाँच करने के लिए तयार है खबर के नुसार, इस फोन में आपको 6.41 इंच का Full HD Plus Resolution वाला Super AMOLED डिस्पले Snapdragon 660 चिप सेट 12 प्लस 5 मेकपिक्सल का Dual Ray Sensor, 25 मेकपिक्सल का Front Camera, 6 GB RAM के साथ 108 GB की internal storage और 3400 mAh की बैटरी देखने को मिल सकती है तो यह था इस अफ़ते का Technology ग्यान मुझे पूरी उमीद है कि आप भी देश और दुने की Technology News से रूबरू हो गए होंगे और फिर भी अगर आपको इन News को लगी कोई भी Queries हैं तो आप प्लीज मेरे Coinbox में Mention कर सकते हैं, साथ-साथ मैंने इन सभी News के Links दिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है आप in code detail में वहाँ पर पढ़ सकते हैं और हाँ, हमेशना कितर अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे like करें, share करें और हमारे चैनलों को subscribe करना बिलकुल न भूलें And as usual, अगर आप हमसे chat करना चाते हैं तो अब इन दी गई आईडी में जागे जुड़ सकते हैं या फिर मैंने मने परस्नल आईडी में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी हैं Until then, this is केशाव खेरा, signing off